नमस्कार दोस्तों, आपको पता है कि लगातार रेलवे की तैयारी करने वाले विद्यार्थियों की तरफ से, और रेलवे ही नहीं हर परीक्षा की तैयारी करने वाले विद्यार्थी एकजुट होकर लगातार ट्वीट कर रहे थे कि रेलवे की जो अभी एलपी की वैकेंसी निकली है उसके पद बढ़ने चाहिए, और वैसे भी पदों की संख्या बहुत कम है। और मैं पहली बार ऐसा देख रहा हूं कि इस प्रकार का निर्णय रेलवे द्वारा या किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा लिया गया है। थोड़ा सा डिटेल में आपको बताता हूं क्या है। रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड मुंबई ने एक नोटिस जारी करा है कि जो भी, क्योंकि ट्विटर पर और हर जगह इसकी चर्चाएं चली रही है, तो इन्होंने एक नोटिस जारी किया है जो 26 जनवरी को, यानी कल ये नोटिस निकला था, और यहां काफी सारी चीजें लिखी हुई है। मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूं कि इसमें क्या लिखा हुआ है। Railway recruitment board has published so and so notice for the recruitment of assistant loco pilot 5696 vacancies all over the Indian Railways. In this regard, there are some misconceptions amongst the aspirants and some coaching institutes, है ना। क्लियर कोचिंग इंस्टीट्यूट वर्ड का यहां पे यूज किया गया है। इनका पहला तो यह कहना है कि कुछ मिसकंसेप्शन हो रहे हैं विद्यार्थियों में और कोचिंग इंस्टीट्यूट्स में, तो इसी के लिए इन्होंने 29 जनवरी को 29 जनवरी को 15 यानी दोपहर के 3 बजे एक मीटिंग रखी है। अब वो जिस भी प्रकार से होती है इसकी इंफॉर्मेशन मिलेगी। एक प्रॉपर कॉन्टेक्ट नंबर दिया हुआ है एक ऑफिसर का, और यहां पे सारी चीजें कही हैं। तो जो भी है ये स्टूडेंट्स के लिए ये नंबर काम का नहीं है, क्योंकि उन्होंने कहा है कि जो भी कोचिंग इंस्टीट्यूट्स हैं या जो टीचर्स हैं जो पार्टिसिपेट करना चाहते हैं इस मीटिंग में, या जानना चाहते हैं कि भाई डायरेक्ट आप बोर्ड से बात करना चाहते हैं और अपनी बात रखना चाहते हैं, तो इस पे व्हाट्सएप करना है। उसके बाद फिर आपको सारी डिटेल्स और लिंक्स आपको मिलेगी और उसके बाद फिर इस मीटिंग का आप हिस्सा बन पाएंगे। तो ऐसा इसमें कहा गया है। एक प्रकार से अच्छा भी प्रयास है, क्योंकि डायरेक्ट जो लोग जिस चीज को समझा सकते हैं अगर डायरेक्ट उनसे कनेक्ट हो जाए तो ज्यादा अच्छा है, ये तो बहुत अच्छी बात है। और मुझे पर्सनली ये डिसीजन अच्छा लगा कि चलो एक इनिशिएटिव तो लिया, नहीं तो कई बार क्या होता है हम विरोध करते रहे, आंदोलन करते रह जाएं, कैंपेन करते रह जाएं, कोई जवाब ही नहीं आता है, कोई अपडेशन ही नहीं होता है, फिर और उसका अगला रूप आपको प्लान करना होता है। लेकिन ये काफी अच्छा इनिशिएटिव है कि एटलीस्ट सुना जाएगा, और मुझे उम्मीद है कि फिर शायद और ऊपर तक ये बात पहुंचेगी, क्योंकि अल्टीमेटली ऊपर तक बात पहुंची है तभी इसके लिए ये डिसीजन इन्होंने लिया है। तो 29 जनवरी को मैं भी इस मीटिंग में पार्टिसिपेट करूंगा, मैं भी अपनी तरफ से और सारे विद्यार्थियों की जो मांग है, जो भी पॉइंट्स है वो रखने का प्रयास यहाँ पे करूंगा और इसका हिस्सा मैं निश्चित रूप से रहूंगा। तो यहां पे इन्होंने यही लिखा हुआ है कि all coaching institutes desiring to have a talk with the chairman can give WhatsApp message on mobile number so and so of showing their willingness. A link will be shown on this website only at 13 hours. यानी 1 बजे के आसपास एक लिंक दे देंगे और डायरेक्ट चेयरमैन से यहाँ पर एक मीटिंग होगी जहाँ पे हम सब अपनी बात रख पाएँगे। तो ये एक अपडेट था जो शायद आपके पास ये नोटिस अब तक पहुँच भी गया होगा, नहीं पहुँचा है तो इस वीडियो के माध्यम से आपको ये क्लियर हो गया होगा। लेकिन मुझे लगता है कि एक अच्छा इनिशिएटिव है। Let's see कि आगे क्या इसके रिजल्ट्स आते हैं, क्या अपडेट्स आते हैं, वो मैं आपको फिर वीडियो के माध्यम से बताऊँगा। सो thank you, जय हिंद।